दोस्तों, खजूर आयुर्वेद के समय से खाया जाने वाला फल है, जो कि ड्राई फ्रूट यानी कि सूखे फल की श्रेणी में आता है, जिसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट और पोषक तत्वों की मात्रा भरपूर होती है, जो आपके शरीर को एनर्जी प्रदान करने का काम करता है। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे खजूर से मिलने वाले फायदे, नुकसान, हमें इनको कब, कैसे और कितनी मात्रा में खाना चाहिए, और अगर आप वजन बढ़ाने या घटाने की डाइट फॉलो कर रहे हैं तो ऐसे में आपको खजूर को किस तरीके से अपने खाने में शामिल करना चाहिए, वो सब कुछ जानेंगे। खजूर में कई तरह के विटामिन और मिनरल्स मौजूद होते हैं, खास करके आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम और विटामिन बी सिक्स, जो कि आपके ब्रेन फंक्शन को इम्प्रूव करने और हड्डियों को मजबूती प्रदान करने का काम करता है। खजूर में पाए जाने वाले खास तरह के एंटीऑक्सीडेंट जैसे फ्लेवोनॉइड, कैरोटीनॉइड और फेनोलिक एसिड, जो कि याददाश्त को बढ़ाने, दिल को सेहतमंद रखने, आंखों की सेहत इंप्रूव करने और यहाँ तक कि कैंसर जैसी बीमारी में भी प्रोटेक्ट करने में काफ़ी हद तक मदद करता है। खजूर में फाइबर की मात्रा अच्छी होती है, जो कि आपके बिगड़े हुए पाचन को सुधारने में काफ़ी मदद करता है। यहाँ तक कि खजूर इतना पावरफुल होता है कि मर्दों में सेक्सुअल एनर्जी बढ़ाने और स्पर्म की क्वालिटी तक को सुधारने की ताकत रखता है। इसका कब और कैसे इस्तेमाल करना चाहिए? वैसे तो खजूर का कभी भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन पूरे दिन में तीन वक्त ऐसा होता है जब खजूर का इस्तेमाल करना ज़्यादा बेहतर ऑप्शन हो सकता है। एक तो सुबह खाली पेट, क्योंकि इस समय आपका शरीर पोषक तत्वों को ज़्यादा बेहतर तरीके से ऑब्जर्व कर पाता है। दूसरा, नाश्ते के बाद और दोपहर के खाने से पहले, जो कि 11 से 12 का वक्त होता है, उस वक्त भी खजूर का इस्तेमाल किया जा सकता है। और तीसरा, शाम के 4 से 5 बजे के वक्त भी भूख लगने पर खजूर को स्नैक्स के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इतना ही नहीं, अगर आप एक्सरसाइज करते हो तो इसे प्री और पोस्ट वर्कआउट के रूप में एग वाइट यानी अंडे की सफ़ेदी के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि इस तरह खाने से शरीर को कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन दोनों मिल जाता है। इसके अलावा खजूर को चीनी की जगह भी इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि यह चीनी की तरह ही मीठा होने के साथ साथ सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। अब बात करते हैं कि आप एक दिन में कितना खजूर खा सकते हैं। खासकर खजूर एक सूखा फल होने की वजह से इसमें नेचुरल शुगर और कैलोरीज भी ज़्यादा होती है। एक खजूर में लगभग 23 कैलोरीज होती है, इसलिए एक बार में इसका थोड़ी मात्रा में ही इस्तेमाल करना चाहिए। आमतौर पर अच्छी सेहत मेंटेन करने के लिए सुबह खाली पेट तीन से चार खजूर खाना ही काफ़ी हो जाता है, इसलिए ज़्यादातर लोगों को खजूर का इसी तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। अब बात करते हैं कि अगर आप वजन बढ़ाने या घटाने की डाइट फॉलो कर रहे हैं तो ऐसे में खजूर को आपको किस तरीके से अपने खाने में शामिल करना चाहिए। खजूर हाई कैलोरी फूड होने की वजह से वजन घटाने में कोई खास रोल प्ले नहीं करता। हालाँकि अगर आप वजन घटाने की डाइट फॉलो कर रहे हैं तो खजूर को एक हेल्दी फूड के तौर पर दो से चार पीस का एक दिन में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा मात्रा में आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, नहीं तो वजन घटने के बजाय बढ़ सकता है। अगर आप हैवी वर्कआउट करते हैं और वजन बढ़ाना चाहते हैं तो पाँच से छः खजूर का किसी प्रोटीन फ़ूड के साथ दोपहर और शाम के वक्त खाए जाने वाले हल्के नाश्ते के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। हालाँकि वज़न का बढ़ना या घटना पूरे दिन के खाने पे ज़्यादा डिपेंड करता है। अब बात करते हैं खजूर खाने के नुकसान के बारे में। वैसे तो कोई भी अच्छी से अच्छी चीज़ अगर ज़्यादा मात्रा में खाई जाए तो वो फ़ायदे के बजाय शरीर को नुकसान ज़्यादा पहुँचा सकती है। इसलिए खजूर को जितना हो सके उतना थोड़ी मात्रा में ही खाना चाहिए। लेकिन खास बात का आपको ये ध्यान रखना है कि मार्केट में मिलने वाले अलग अलग तरह के खजूर में से एक तरह के खजूर को आपको बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए, क्योंकि खजूर कई तरह के होते हैं जिनमें से ज़्यादातर शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है। लेकिन एक खजूर ऐसा भी होता है जो यूँ तो अंदर से बहुत ही सख्त होता है, लेकिन बाहर से चिपचिपा और रस से भरा हुआ होता है। मानो ये खजूर नहीं, गुलाब जामुन हो, क्योंकि इस खजूर को चीनी से बने किमाम में डुबोकर निकाला गया होता है और जिसकी वजह से ये बाहर से इतना रसीला दिखता है। ये खजूर बहुत ही कम कीमत पे हर जगह बहुत ही आसानी से मिल जाता है। लेकिन इस तरह के खजूर का लगातार इस्तेमाल करने से फ़ायदे के बजाय शरीर को नुकसान ज़्यादा पहुँच सकता है। इसलिए खजूर आप चाहे किसी भी टाइप का क्यों ना खरीदे, एक बात हमेशा ख्याल रखें कि वो बाहर से चिपचिपा और रसीला ना हो, क्योंकि कुदरत ने दुनिया में जितने भी खाने की चीज़ों को बनाया है उसके अंदर रस होता है, बाहर नहीं।